हेलो दोस्तों आप से भी वस्वागत है जी आई जी वसीम चैनल में इनकी से आज की इस वड़ों में हम Poco M6 Pro या Redmi 12 5G इसको कह लिए दोनों ही आपको सेमी फोन देखने को मिलता है तो इस आज की इस वड़ों में इसका फुल डिटेल रिवीव करने वाले हैं अल्मॉस्ट द करते देने वाले हैं दखते रहें यह वीडियो को यहां पर डिजाइन की बात करें तो काफी मस्त लूक में आता है लेकिन कि यहां पर मैं एक चीज़ कहूंगा कि यह जो पोको का यह ब्लेक अड करते है न इसके वैसे मुझे उतना डिजाइन नहीं लगता यहां पर अगर तो यह नहीं चाहिए तो आप एजिली रेडमी 12 5G ले सकते हैं वहाँ पे आपको पूरा ही प्लेन देखने को मिलता है और वो मुझे बेटर भी लगता है दूसरी बात यह कि इस यहाँ पे आपको ग्लास बेक देखने को मिलता है जनरली इस प्राइस रेंज में कोई भी ब्र काफी बड़ा है तो मतलब आपके हाथ बड़े भी होंगे तब भी आपको दोनों हाथ से यूज और दूसरी चीजी कि आपका देखने को मिल जाएग मैं अब दोस्ति के साथ में आता है और इसमें आपको जो देखने को मिलता है डिस्प्ले वह फूल एजडी प्लस LCD का ही डिस्प्ले है इस प्रैस रेंज में आपको LCD देखने को मिलेगा है 90 भी दे दी है तो यह अच्छी चीज़ है यहाँ पे 90 यहाँ पे आपको मतलब इस प्रैस रेंज में कोई ब्रैंड जल्दी आपको देखने को नहीं मिलागा जहाँ पंच होल यूज़ करते होंगा अल्मॉस्ट सभी जो 10,000 के अंडर आते हैं उसमें आपको नौच ही देखने को मिलता है बट इस फोन में आपको पंच होल दिया ग यह काम की है अब दोस्ति यहाँ पर सफ्ट्वेर की बात करें तो वैसे कि इसमें मिवाई के सफ्ट्वेर चलता है यहाँ पर मैं किलिरली कहूंगा कि इस प्राइस रेंज में मैंने एक फोन टेस्ट किया था जो कि लावा का ब्लेश्टू था यहाँ पर काफी वीक प्रोस तो उनको यह थोड़ी कमी महसूस होगी और यह प्रोसेसर में उतना दम है कि यह एनिमेशन को जहल सके तो देना चाहिए था अब दोस्त काफी सार लोग का यह सवाल रहता है कि जो पोको के फोन्स होते हैं वो कुछ दिन बाद सफ्ट्वेर के थूरू या अटोमेटिक ही डेड हो जाते हैं तो क्या यह भी फोन डेड होगा तो कि यहां पर मैंने यह नोटिस किया कि मतलब एक सीरीज वगरा में इसू देखने को मिला है लेकिन जो एन सीरीज है बैसिकली उसमें अभी तक कोई इसू नहीं देखने को मिला एक पोको का M3 था साथ उसमें कुछ इस और फोन सफ्ट्वर के थूरू डेड होता है तो कुछ हेल्प कर देता है अपना मैं कहूंगा कि डेड का इसू इसमें मतलब ना के बराबर देखने को मिलेगा अब दोस्ति यहां पर बात करते हैं के में सोगीज यहां पर वैसे आपको पिछे की तरफ दो केमरा देखने को मिलता है ऐसे आपको फिल होगा कि तीन केमरा से बट अनफॉर्चुनल यहां पर दो केमरा देखने को मिलता है एंड को यही आज कल मतलब हर ब्रैंड दो केमरा तीन केमरा प्रोवाइड कर रहे हैं बट एक ही काम का रहता है दूसरा जो होता है वह दो मैंगा पिक्सल एप स बात फडिर्स अवंदें को भी गतो है लेगाने लेडिएां do a जो फिर बात था एड़ को अजेड़ हो पाव ले देड़ी को अबसे, अदो के लेड़ी को अएड़ी को पीज़ी क की अवे रिदारा जिर्स पीज़ी क्या झाय़ी को भी जड़ीर को यज़ी था देड़ी को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें ALEX तो कर तो को सकता हो इस प्राइस रेंज के इसाफ से जो केमरा वह काफी अच्छा सैंपल आपको प्रोड़ाडा कर दता है का फी यूजएerval वाल अच्छी कॉलिटीए अच्छी प्रोवाइड करता है बट इंडोर में अगर आप यूज करेंगे तो आप लाइट के वज़ा से थोड़ा कमी के वज़ा से उतना सार्प पिक्चर यह सौट नहीं कर पाता है तो परवल मैं कहूंगा कि इस प्रेसे में और चार्जिंग के ताइम बिसिकली बता जाता हूं कि इसमें अब यहां पर आपको सुलो चार्जिंग देखने को मिलता है 18 वाइट का वैसे इसको फ्रसेसर के वारे में सब्सक्राइब कर दो कि इसमें आपको मिलता है इस डेम डरन का फोर्जयन टू की जो फोरजन वोन आय पंद्रह जार प्राइस में देखने को मिलता था साउमी वाले रेडमी या पको कह लीजे यह प्रोवाइड के आपको कितने दस चाहर को प्रोउक्स में अगर अगर ब्रैंड का देखें दोग जो लोग क्या प्रोवाइड करता है जी एटी एड़ी तर्टी सेबन यूनिसाव यहां पर पर्फॉर्मेंस आपको इसमें बेटर देखने को मिल जाती है और दोस्त एक अडवाइस मेरी तरफ से यह रहेगी कि अगर आपको गेमिंग के लिए फोन लेना है तो मैं आपको रिकॉर्मेंड करूंगा कि जो हायर वेरियंट है यानि कि 6GB RAM 128GB वही बाई कीजियागा क्योंकि मैंने रिसेंटली नोटिस किया कि रियल्मी 55 मैंने बाई किया था 4GB RAM 64GB वाला वेरियंट इसमें मैं गेमिंग भी किया और नॉर्मल यूज में भी बहुत ही ज्यादा जीटर्स टाइप में देखने को मिलते थे बटकिस रिसेंटली मै अगर आप हायर वेरियंट लेते हैं तो आपका गेमिंग एक्स्प्रेंस बेटर हो जाता है अब कंपनी को यह चाहिए कि भाई जो बेस ब्रेंट है उसको भी अच्छे से उप्टिमाइज करें क्योंकि हर बंदा कोई भी मतलब हायर भी कर सकता तो यहां पे कंपनी वालों क देखने को मिल जाएगा 10,000 का लब लेकिन अभी आप इसका प्राइस देखने को मिल जाएगा और इसका जो सबसे हायर वेरियंट है वह है कि 6GB वान ट्वेंटी एड़ जीपी स्टोरेज एंड कि वह आता है 13,000 में लेंगे तो 12,000 में इसली मिल जाएगा तो कि इस प्राइ इस वहां पर 60Hz का डिस्पले दिए है जबकि इसमें 90Hz है और इस वहां पर 18W चार्जिंग है और इसमें भी है लेकिन कि यहां पर पंच होल भी दे दिये तो यह थोड़ा बेटर हो जाता है यहां पर गलास में देखने को मिल जाता है तो यह एक अडवांटेज इसके पास ह जाता है जरूर से आप इस फोन को बाई कर सकते हैं फिलाल वीडियो में इतना ही उम्मीद आपको अच्छी लगी होगी जरूर से वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे तो किस मिलते हम आप से एक लिए वीडियो में तब तक के लिए दोस्त बाई बाई